ओम शांति। बाप दादा मधुबन। आज की मधुर मुरली छब्बीस सत्ताईस दो हज़ार चौबीस। मीठे बच्चे, यह अनादि ड्रामा फिरता ही रहता है, टिक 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 होती रहती है। इसमें एक का पार्ट ना मिले दूसरे से, इसे यथार्थ समझकर सदा हर्षित रहना है। प्रश्न, किस युक्ति से तुम सिद्ध कर बता सकते हो कि भगवान आ चुका है? उत्तर, किसी को सीधा नहीं कहना है कि भगवान आया हुआ है। ऐसे कहेंगे तो लोग हंसी उड़ाएंगे, टीका करेंगे, क्योंकि आजकल अपने को भगवान कहलाने वाले बहुत हैं। इसलिए तुम युक्ति से पहले दो बाप का परिचय दो, एक हद का, दूसरा बेहद का बाप। हद के बाप से हद का वर्षा मिलता है। अब बेहद का बाप बेहद का वर्षा देते हैं तो समझ जाएंगे। ओम शांति। रूहानी बाप बैठ रूहानी बच्चों को समझाते हैं। सृष्टि तो यही है, बाप को भी यहाँ आना पड़ता है समझाने के लिए। मूल वतन में तो नहीं समझाया जाता, स्थूल वतन में ही समझाया जाता है। आज की मुरली से मुख्य दस पॉइंट। पहली पॉइंट, तुम विषय सागर में पड़े हो, असल में तुम क्षीर सागर में थे। विष्णुपुरी को क्षीर सागर कहा जाता है। दूसरी पॉइंट, यह बाप ही आकर बतलाते हैं, दुनिया में दूसरा कोई जानता नहीं, तुम जानते हो यह पुरुषोत्तम संगम युग है। तीसरी पॉइंट, आत्मा तो अकाल है, वह कभी मृत्यु को नहीं पाती, शरीर मृत्यु को पाता है। यह है चैतन्य तख्त, अमृतसर में भी अकाल तख्त है। चौथी पॉइंट, अभी तुम बच्चों को मालूम पड़ा है बाबा आया हुआ है हमको अपने घर ले जाने लिए। बच्चों को अपना घर भूल गया है, भक्ति मार्ग के धक्के खाते रहते हैं। पांचवी पॉइंट, यह है मनुष्य देवता बनने का इम्तिहान। बाप ऐसे तो नहीं कहेंगे कि सब नारायण बनेंगे, नहीं, जो अच्छा पुरुषार्थ करेंगे वो पद भी अच्छा पाएंगे। छठवीं पॉइंट, भगवान आया हुआ है, उसको समझाना है। तुम्हारे दो बाप हैं, एक है पारलौकिक बेहद का बाप, दूसरा लौकिक हद का बाप। अच्छी रीति परिचय देना चाहिए। सातवीं पॉइंट, पहले पहले बाप का परिचय देना चाहिए। वह निराकार बाप है, उनको परम पिता कहा जाता है। आठवीं पॉइंट, सतयुग में एक जन्म में भी इतना जरा फर्क जरूर पड़ता है। 1250 वर्ष में दो कला कम होती है। सेकंड बाय सेकंड 1250 वर्ष में कला कम होती जाती है। नवी पॉइंट। बाबा ने कहा हिसाब निकालो, पाँच हजार वर्ष में इतने मास इतने घंटे तो मनुष्य वंडर खाएंगे। यह हिसाब तो पूरा बताया है। एक्यूरेट हिसाब लिखना चाहिए, इसमें जरा भी फर्क नहीं पड़ना चाहिए। दसवीं पॉइंट। बाप ही संगम पर आकर पवित्र दुनिया स्थापन करते हैं। वहाँ स्त्री पुरुष दोनों पवित्र रहते हैं। यहाँ दोनों अपवित्र हैं। यह है ही अपवित्र दुनिया, वह है पवित्र दुनिया। अच्छा। धारणा के लिए मुख्य सार। पहली पॉइंट, इस समय ही बाप समान परफेक्ट बन पूरा वर्षा लेना है। बाप की सभी शिक्षाओं को स्वयं में धारण कर उनके समान ज्ञान सागर, शांति सुख का सागर बनना है। दूसरी पॉइंट, बुद्धि को पारस बनाने के लिए पढ़ाई पर पूरा पूरा ध्यान देना है। निश्चय बुद्धि बन मनुष्यों मनुष्य से देवता बनने का इम्तिहान पास करना है। वरदान आज बाबा ने दिया, निश्चय निश्चित विजय के नशे में रहे बाप की पदम गुणा मदद प्राप्त करने वाले मायाजीत भव। स्पष्टीकरण, बाप की पदम गुणा मदद के पात्र बच्चे माया के वार को चैलेंज करते हैं कि आपका काम है आना और हमारा काम है विजयी प्राप्त करना। वे माया के शेर रूप को चींटी समझते हैं, क्योंकि जानते हैं कि यह माया का राज अब समाप्त होना है। हम अनेक बार के विजयी आत्माओं की विजय सौ परसेंट निश्चित है। यह निश्चित का नशा बाप की पदम गुणा मदद का अधिकार प्राप्त कराता है। इस नशे से सहज ही मायाजीत बन जाते हो। स्लोगन आज बाबा ने दिया, संकल्प शक्ति को जमा कर स्वप्रति व विश्व प्रति इसका प्रयोग करो। ओम शांति।